नमस्कार मित्रो आज के ये एपिसोड में आपका सौगत है हम बात करने वाले हैं पैसे के बारे में पैसे की समझ और वेल्थी माइंसेट के बारे में बात कर रहे हैं हमने देखा माइन को प्रोग्रामिंग, हमने देखा पिश्वास और हमने देखा कि किस तरह से हम अपने आपको हम भागेशाली, दौलत, मंद और सबसे इंपोर्टेंट हम अपने आपको अमीरियत बना सकते हैं अमिरियत के और लेकर जा सकते, तो मित्रो, आज का यह जो आज का लेसन है, बहुती महतुपूर्ण है, आज का लेसन क्या कहता है, ज़ किच्च, एक बार सभी लिखेंगे, ज़ किच्च, ज़ का मतलब होता है, अगर मैं खरीदने जा रहा हूं, कोई भी समान अगर आज के ब जो सामान खरीदने जा रहा हूँ, मुझे चावल खरीदना है, तो अपने आप से बोलना है, चावल जो है, ये जरूरत का सामान है, या चाहत का सामान है, मैं मोबाइल खरीदने जा रहा हूँ, कि मोबाइल मेरी जरूरत है या चाहत है, मैं किताब खरीद रहा हूँ, अपने को जरोत नहीं वो चाहत को इसे खरीदते हैं चाहत का मतलब है कि अपने आपको एक wrong तरीके से अपने आपको करजे में डुबाने के तरीके से वो खरीदते हैं अपने आपको वो करज में डुबा देते हैं चाहत में इनसान कर्ज में डूप जाता है और जरूत में इनसान जरूत की चीज़ों को खरिद के वो आगे बढ़ता है तो आज के बाद अगर आप अमीर बनना चाहते ना मित्रो जो क्या च यह लेशन को याद रखेगा कई बार होता ना लोग लोग चाहत की चीज़ों में इतना अपने आपको वेस्ट कर देते हैं, कि जरूरत के लिए उनको फिर चाहत के सामान बेचने पड़ते हैं, जरूरत के लिए उनको चाहत का सामान बेचना पड़ता है, जरूरत के लिए चाहत का सामान बेचना पड़ता है, आज के बाद जब लाखो करोड रुपए बचा सकते हैं आप अपने जीवन में लाखो करोड रुपए बचा सकते हैं सर्क यह सोचकर कि यह जहए की चाहें कई लोग अपने जिन्दगी में बहुत सारा पैसा खर्च कर देतें मित्रों खर्च कर देते हैं यहाँ वहाँ खर्च कर देते हैं उनको पता नहीं होता है कि यह जह है कि चा है आज के बाद मित्रो अपने आप से एक सवाल पुछेगा यह जह है कि चा है यह जह है कि चा है ओके तो आज यह लेसं को देखेगा घर में देखिए कितने सारी चीज़े आपने खरी वाले आवश्यक वाले अनावश्यक वाले जवरत वाले चाहत वाले हमने अपने घर में बहुत सारी चीजे चाहत वाले खरीद लिए अपने आपको लिमिटेड में लेके रहे और देखिए कैसे जीवन बदलता है धन्यवाद अवाले पर चाहत कैसे सारी लिए माई लाले चाहत वाले चाहत वाले अवाले चाहतो रहे हमने